Welcome welcome to Prakriti Prem institute, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि जीव जगत के पार्ट वन में मैंने ये पढ़ाया कि सजीव क्या हैं, निर्जीव क्या हैं और सजीवों के लक्षण क्या हैं। फिर इसके बाद सजीवों के के पोषण चाहिए और सजीवों के जो लक्षण हैं, पोषण, श्वसन, उत्सर्जन, संवेदनशीलता और जैविक क्रियाएँ। तो इसमें मैंने पोषण पढ़ाया, पोषण भी पढ़ाया, फिर मैंने स्वपोषी, शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी, श्वसन पढ़ाया, उत्सर्जन पढ़ाया। उत्सर्जन क्या है, उत्सर्जी पदार्थ क्या है, पौधों के उत्सर्जन उत्सर्जी पदार्थ क्या हैं, मनुष्यों के उत्सर्जी पदार्थ क्या हैं, अपशिष्ट पदार्थ क्या हैं, ये भी पढ़ाया। इसके बाद मैंने संवेदनशीलता पढ़ाई, उसमें मैंने उद्दीपन पढ़ाया, उनक्रिया पढ़ाया और संवेदनशीलता पढ़ाई। और इसके बाद वृद्धि, प्रजनन, प्रजनन क्या है ये भी मैंने पढ़ाया। फिर मैंने उनकी आयु बताई, सजीव और निर्जीव में अंतर बताया। ये मैंने आपके जीव जगत के पार्ट वन में पढ़ाया था। अब मैं पार्ट टू, जीव जगत का पार्ट टू पढ़ाने जा रहा हूँ, जिसमें जीव जगत यानी आपका ये जीव जगत है, जीव जगत, जीव जगत का ये आपका पार्ट टू है। और जीव जगत के पार्ट टू में अब मैं आपको जो पढ़ाने जा रहा हूँ, जानिए, ये है कोशिका, सूक्ष्म जीवों का सामान्य परिचय, कोशिका किसे कहते हैं, सूक्ष्म जीव किसे कहते हैं, और सजीवों का वर्गीकरण और जंतुओं का वर्गीकरण संरचना के आधार पर बताया। एक कोशिकीय, बहुकोशिकीय, मेरुदंड के आधार पर एक अकशेरुकी और कशेरुकी जंतु पढ़ाया। प्रजनन विधि के आधार पर अंडयुज और जरायुज, वासस्थान के आधार पर जलीय जंतु, वायवीय जंतु, स्थलीय जंतु, ये भी पढ़ाया। उभयचर किसे कहते हैं, आज मैं इस पार्ट टू में इतना पढ़ाऊंगा। चलिए तो हम अतिशीघ्र अपना समय गंवाए बिना ही, आपका समय लिए बिना ही आगे बढ़ते हैं। देखिए ये इस ये जो आपके हैं सी टेट में, यूपी टेट में बहुत आते हैं, आपकी यूपी पुलिस में भी खूब आते हैं। यानी सभी परीक्षाओं में जो बायोलॉजी का पीरियड है, जंतु विज्ञान का विषय है, वो भी खूब आता है। चलिए इसको हम महत्वपूर्ण प्रश्नों की तरफ आगे बढ़ते हैं। अब हम जानेंगे कोशिका क्या है। तो पहले समझ लीजिए, पिछले पार्ट में जो मैंने पढ़ाया था सजीव किसे कहते हैं, निर्जीव किसे कहते हैं, और मैंने ये भी बता दिया कि सजीव और निर्जीव को कैसे पहचानते हैं। जीवन की ये सभी लक्षण शरीर का निर्माण करने वाली छोटी-छोटी संरचनाओं में संचालित होते हैं और कोशिका इनको जो सभी लक्षण जीवन के ये सभी लक्षण जो मैं पिछले पार्ट में पढ़ा चुका हूँ, लक्षण जैसे आपका श्वसन है, उत्सर्जन है और आपका श्वसन, उत्सर्जन, आपका जीवन, वृद्धि, प्रजनन, ये सभी जो ये जीवन जैविक क्रिया हैं और जीवन की ये सभी लक्षण शरीर का निर्माण करने वाली छोटी छोटी संरचनाओं में संचालित होते हैं, जिन्हें हम कोशिका कहते हैं। चलिए कोशिका को और विस्तार से जानते हैं। जैसे आपने मकान बनता हुआ देखा होगा, बनते हुए मकान को आपने अवश्य देखा होगा, जिस प्रकार छोटी छोटी ईंटों से मिलकर, जिस प्रकार से छोटी छोटी ईंटों से मिलकर आपका क्या बनता है, मकान बनता है, उसी प्रकार से आप, आपने मकान बनते हुए क्या देखा होगा, अवश्य देखा होगा। और वहाँ पर क्या है, छोटी छोटी ईंटों से मिलकर मकान का निर्माण होता है। ठीक उसी प्रकार से जीव, जीवों के शरीर का निर्माण छोटी छोटी इकाइयों से होता है और इन छोटी छोटी इकाइयों को शरीर से को बनाने वाली इन छोटी छोटी इकाइयों को कोशिकाएं कहते हैं। जैसे मकान में सबसे छोटी इकाई ईंट है, इसी प्रकार से शरीर के निर्माण में सबसे छोटी इकाई कोशिका है, इसी को हम कोशिका कहते हैं। छोटी छोटी इकाइयों को क्या कहते हैं, कोशिका कहते हैं। प्रत्येक जीवित कोशिका में जीवन की सारी जैविक क्रियाएं जैसे श्वसन है, पोषण है, उत्सर्जन, वृद्धि आदि अनवरत चलती रहे। अनवरत माने लगातार चलती रहती हैं। अब आगे आइए कि सूक्ष्म जीव किसे कहते हैं। कुछ जीवों का शरीर केवल एक कोशिका से बना होता है। किससे बना होता है? एक कोशिका से बना होता है, जिन्हें हम नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता। नग्न आंखों का मतलब है बिना चश्मा के या मतलब बिना सूक्ष्मदर्शी के नहीं देखा जा सकता है। तो इनको, जिनको देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग करते हैं, ये सूक्ष्म जीव कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सूक्ष्म जीव कहलाते हैं। जैसे जैसे आपका है अमीबा है, यूग्लीना है, अमीबा अमीबा, यूग्लीना, पैरामीशियम, यीस्ट, जीवाणु आदि। तो जीवाणु की कोशिकाएं सबसे छोटी होती हैं। सबसे छोटी कोशिका पूछे तो जीवाणु की कोशिकाएं सबसे छोटी होती हैं, जबकि शतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ी कोशिका होती है। चलिए अब इनका वर्गीकरण में हम आगे बढ़ते हैं। सजीवों का वर्गीकरण। अब जानिए सजीवों का वर्गीकरण में हम देखिए सजीवों का वर्गीकरण क्या है ये भी जानिए। तो आप जानते हैं पृथ्वी पर असंख्य जंतु व पौधे पाए जाते हैं। पृथ्वी पर असंख्य जंतु व पौधे पाए जाते हैं। सारे जीवधारियों का सुविधाजनक अध्ययन के लिए वैज्ञानिकों ने इनकी समानता, यानी जितने भी जंतु हैं, असंख्य जंतु हैं, इनकी समानता और असमानता के आधार पर, समानता के अनुसार समूहीकरण किया है, समूहीकरण कर दिया गया, जिसे हम क्या कहते हैं, वर्गीकरण कहते हैं। जैसे आपने दुकानदारों को देखा होगा या मेडिकल वालों को देखा होगा, कि हमको पैरासीटामोल दे दो, तो वो क्या है, तुरंत उन, उनके पास छोटे-छोटे बॉक्स रहते हैं, अलमारी नुमा छोटे-छोटे अलमारी बॉक्स रहते हैं, तो क्या है तुरंत उसी बॉक्स के पास जाते हैं और तुरंत निकाल के आते हैं। क्या आप निकाल सकते हैं? नहीं, क्योंकि उन्होंने उनको वर्गीकरण कर रखा है कि हम तीसरी, तीसरे रो की यानी तीसरे पंक्ति की यानी तीसरी पंक्ति में और चौथे स्तंभ में हमने पैरासीटामोल और उससे संबंधित दवाइयाँ रखी हुई हैं। तो इस प्रकार से हम समानता और असमानता के आधार पर उनका समूह बना देते हैं और यही समूह वर्गीकरण कहलाता है। <clears throat> गुणों के आधार पर अलग-अलग समूह बनाने की प्रक्रिया वर्गीकरण कहलाता है, कहलाता है। और जाने जंतु या पौधों को हम वर्गीकरण कैसे कर सकते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। जंतुओं का वर्गीकरण, किसका वर्गीकरण? जंतुओं का वर्गीकरण। जंतुओं को वर्गीकृत करने के अनेक तरीके हैं, जैसे संरचना के आधार पर और मेरुदंड की उपस्थिति के आधार पर, प्रजनन के आधार पर, वा-, वास के आधार पर। अब ये हम विस्तार से बताएंगे वास क्या है, संरचना क्या है, मेरुदंड क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम अब स्थान के आधार पर, अब संरचना के आधार पर बता रहे हैं। संरचना के आधार पर क्या है, एक कोश के, एक कोशिक जंतु, जिन जंतुओं का शरीर केवल एक कोशिका से बना होता है, जिन जंतुओं का शरीर केवल एक कोशिका से बना होता है उन्हें एक कोशिक जीव कहते हैं। ये जीव नग्न आंखों से नहीं दिखाई देते हैं और एवं तथा नग्न आंखों से दिखाई नहीं देते तथा नम जलीय वातावरण में पाए जाते हैं, जैसे अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना। एक कोश के जीव जीवन की उत्पत्ति के प्रथम जीव माने जाते हैं। जो आपके एक कोश के जीव हैं, जीवन की उत्पत्ति के प्रथम। अब एक कोशिकीय हो गए, अब बहुकोशिकीय में आ जाइए। यानी जैसा कि नाम से स्पष्ट दिखा रहा है, बहुकोशिक, जिन जंतुओं का शरीर एक से अधिक कोशिकाओं से बना होता है, एक से अधिक कोशिकाओं से बना होता है, इन्हें बहुकोशिक जंतु कहते हैं। जैसे हम आदमी हैं, मनुष्य हैं, ठीक है, जिन्हें हम नग्न आंखों से भी देखा जा सकता है, यानी सीधे सीधे आंखों से, इसमें सूक्ष्मदर्शी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जैसे आपके गाय, भैंस, मनुष्य, मेंढक, मछली, घोंघा, हाइड्रा और आपका बकरी, कुत्ता, ये सभी जो बहुकोशिक जीव हैं जिन्हें हम अपनी नग्न आंखों से देख सकते हैं। आ, अब आ जाइए मेरुदंड के आधार पर। किस अब आ जाइए अकेशेरुकी, कशेरुकु, और ये दो प्रकार के होते हैं। मेरुदंड, मेरुदंड माने होता है रीढ़ की हड्डी, मेरुदंड माने क्या होती है? रीढ़ की हड्डी। तो कशेरुकी जंतु जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है और अकशेरुकी जंतु जिनमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है। ऐसे जंतु जिनमें मेरुदंड यानी रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है, इन्हें अकशेरुकी जंतु कहते हैं, जैसे कीड़े मकोड़े, केंचुआ, तिलचट्टा, घोंघा आदि। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं।
अब आ जाए कशेरुकी जंतु। जिन जंतुओं में रीढ़ की हड्डी पाई जाती है यानी मेरुदंड पाई जाती है, इन्हें कशेरुकी जंतु कहते हैं। जैसे आपका मछली है, मेंढक है, पक्षी है, गाय, भैंस, मनुष्य आदि। चलिए अब हम आपको चित्र सहित समझाते हैं। अब ये आपके ये अकशेरुकी जंतु हैं, इनमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है, रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है, इनमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है। ये कशेरुकी जंतु हैं, तो जैसे छिपकली है, मछली है, मछली है, गाय है, भैंस है, बकरी है, मनुष्य है, चूहा है, बिल्ली है, केचुआ, कछुआ है, तो इनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। इनमें क्या है, रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, तो ये कशेरुकी जंतु कहलाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपको अच्छे से समझ आ जाए इसलिए मैंने इसमें चित्र रख दिए हैं। चलिए आगे बढ़ाते हैं। प्रजनन के आधार पर, किसके आधार पर? प्रजनन। प्रजनन माने बच्चा देने के आधार पर, या ये भी कह सकते हैं प्रजनन किसे कहते हैं, मैंने पिछले वीडियो में बता चुका हूँ भाग एक में, लेकिन फिर भी आपको यदि जानना है प्रजनन किसे कहते हैं तो जानिए कि जैसे कोई भी जंतु या पौधे अपने समान, अपने समान उत्पत्ति करना या जनसंख्या वृद्धि करना ही प्रजनन कहलाता है। जैसे मनुष्य बच्चे होते हैं और मुर्गी से अंडे होते हैं, फिर उनसे चूजा होते हैं, तो इस अपने समान संतान उत्पन्न करना ही प्रजनन कहलाता है। अंडयुज, अंडे देने वाले जंतुओं को अंडयुज कहते हैं। जैसे मछली है, मेंढक है, छिपकली है, सर्प है, पक्षी है, कीड़े मकोड़े हैं, तो ये अंडयुज कहलाते हैं। जरायुज, बच्चे देने वाले जंतुओं को जरायुज कहते हैं। बच्चे देने वाले जंतुओं को जरायुज कहते हैं। मनुष्य है, चूहा है, खरगोश, गाय, बकरी आदि। तो समझ में, अंडुज जो अंडा देते हैं, जरायुज जो अंडा नहीं देते हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब है वास के स्थान पर। वास माने होता है निवास स्थान, यानी रहने के स्थान के आधार पर कि कहाँ जंगल में रहता है तो जंगल में भी, कहाँ गुफा में रहता है या पेड़ पर रहता है, इस प्रकार से। अब देखिए, कुछ जंतु जल में रहते हैं, कुछ हवा में उड़ते, अधिकांशतः हवा में उड़ते रहते हैं, कुछ जल में भी रह सकते हैं और स्थल पर भी रह सकते हैं, और उभयचर जंतु, ठीक है, कुछ जल में और स्थल दोनों पर रह सकते हैं, तो उनको उभयचर जंतु कहें। चलिए आगे, मोस्ट इम्पोर्टेंट बास के स्थान पर। देखिए, पहले मैं आपको ये ऐसे कभी नहीं पूछता है कि जलीय जंतु कैसे कहते हैं, लेकिन क्या है कि जब आप जान जाएंगे कि जलीय जंतु किसे कहते हैं, वायवीय जंतु कैसे कहते हैं, उभयचर जंतु किसे कहते हैं, स्थलीय जंतु किसे कहते हैं, तो आप सीधे सीधे लगा देंगे टिक, क्योंकि मेंढक, मेंढक का है, मेंढक पानी में भी रह सकता है और पृथ्वी पे भी रह सकता है, स्थल पे भी रह सकता है। तो आपको पता है कि उभयचर जंतु किसे कहते हैं, और उसमें मेंढक पूछ लिया गया, मेंढक किस प्रकार का जंतु है, जलीय जंतु है, स्थलीय जंतु है, वायवीय जंतु है अथवा सभी, तो आप इनमें से तुरंत निशान लगा देंगे, क्योंकि आपको पता है जलीय और जो वायवीय जंतु है, जलीय और स्थलीय जंतु है, उनको उभयचर कहते हैं और उसमें से मेंढक आता है। तो इसलिए मैं इनको पढ़ा रहा हूँ, ये पढ़ाना इसलिए ज़रूरी है।
ये व्याख्या समझाना इसलिए ज़रूरी है। फिर इसके बाद बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न रख दिए जाएंगे और आपका कल्याण है। आइए, जंतुओं को वास स्थान के आधार पर तीन भागों में बांटा गया। कितने भागों में बांटा गया? तीन भागों में। जलीय जंतु, जल में रहने वाले जंतुओं को जलीय जंतु कहते हैं, जैसे मछली है और छोटी बड़ी मछली हैं, घोंघा है आदि। आगे बढ़ते हैं, वायवीय जंतु। वायवीय जंतु जैसा कि जो हवा, वायवीय जंतु अधिकांश समय में वायु में उड़ने वाले जंतुओं को वायवीय जंतु कहते हैं। इसमें पक्षी, पक्षी में क्या क्या आता है? आपका तोता है, कबूतर है, और आपके मैना है, और आपके चिड़िया हैं, बहुत सारी चिड़िया हैं, गौरैया है। ये सभी जो पक्षी हैं जो वायु में, वायु में हर समय उड़ते रहते हैं, हवा में हर समय उड़ते रहते हैं, या ये कहें कि अधिकांशतः हवा में ही उड़ते हैं, उन्हें वायवीय जंतु कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जानिए आप कि स्थलीय जंतु किसे कहते हैं। स्थलीय जंतु जैसा कि नाम से स्पष्ट हो रहा है, जो स्थल पर रहते हैं उन्हें स्थलीय जंतु कहते हैं। कहाँ रहते हैं? स्थल पर रहते हैं, उन्हें स्थलीय जंतु कहते हैं, जैसे कुत्ता, बकरी और आपका मनुष्य आदि। अब एक होता उभयचर जंतु, जैसा कि मैं पहले बता रहा था, जो जल और स्थल दोनों पर रहते हैं उन्हें स्थलीय जंतु कहते हैं, अपना जीवन यापन करते हैं। यानी जो जंतु जल और स्थल दोनों स्थानों पर अपना जीवन यापन करते हैं उन्हें उभयचर जंतु कहते हैं। जैसे मेंढक है, कछुआ है, और आपका सर्प भी पानी में भी रह लेता है और बिल में पृथ्वी के ऊपर भी रह लेता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है पौधों का वर्गीकरण। पौधों का वर्गीकरण तो देखिए स्टूडेंट दोस्तों, फिर थोड़ा आपका वीडियो बड़ा हो जाएगा, इसलिए पौधों का वर्गीकरण हम अगले चैप्टर में करेंगे और ये चैप्टर होगा पार्ट तीन, ये पार्ट तीन होगा, इसको अगले चैप्टर में करते हैं। इसी के साथ यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you for watching and like and share.